हलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर अमित्मा इश्वरी आप सबी का सवगत करता हूं आज की इस इन्फॉर्मेटिव ट्रेनिंग वीडियो में आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझे कॉल किया और कई लोगों ने मुझे मेल किया और एक सवाल किया कि सर आप बहुत सारे बिजनस पर ट्रेनिंग देते हैं लेकिन हम लोग जॉब में हैं या कई लोग जिन्नों अपने जीवन में कभी बिजनस नहीं किया आप हमें बताएं कि बिजनस का पहला स्टेप क्या होगा बिजनस की शुरुवात कैसे की जाए तो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे जो भी बिजनस आप अपने लाइफ में करना चाहते हैं उसकी शिरुवात कैसे करें उसका स्टाट अप कैसे करें ये बहुत बड़ा सवाल उन लोगों के लिए है जिन्नों ने अपने जीवन में कभी कोई बिजनस नहीं किया या जीवन का बहुत बड़ा हिस सा जॉब में निकाल दिया तो फ्रेंट्स भारत जैसे देश में हम इसे बहुत सारे लोगों में एक बहुत बेतरीन और सफल बिजनसमेन छुपा होता है लेकिन हम कभी भी इस छुपे वे बिजनसमेन को पहचान नहीं पाते लेकिन जिस दिन हमें समझ में आता है कि मैं अपन जैसे विकाशील देश में बिजनस ट्रेनर और कंसल्टेंट जो आपको आपके बिजनस को स्टेप बाई स्टेप पुरा बताए इसका बहुत बड़ा भाव है इसलिए फ्रेंट्स आज हम बात करते हैं कि बिजनस का शुबारम कैसे किया जाए फ्रेंट्स बिजनस तीन तर उसरे लोगों से चीजे खरीद कर आगे बेशते हैं तो आपका बिजनस ट्रेडिंग बिजनस कहलाता है और यदि आप सेवाय प्रदान करते हैं तो आप सर्विस इंडस्ट्री में कहलाते हैं किसी भी कंपनी का निर्मान करने के बहुत अलग-अलग प्रारूप होते हैं आज बिजनस करता है और प्रॉफिट या लोस कमाता है सौल प्रोपार्टरशिप में सबसे इंपोर्टन बात ये है कि जब भी आप सौल प्रोपार्टरशिप बनाना चाहते हैं तो आपका खुद का पैनकार उसमें इस्तिमाल होता है मतलब आपकी आइडेंटिटी को आपके ब नहीं किया जा सकता. business का जो दूसरा प्रारूप होता है partnership और साजय्दारी दो तरह ऐसे होती है एक registered partnership और एक non registered partnership. That means partnership is the relation between two or more than two person who are agree to start up a business with investment or ready to share profit in equal or proportionate ratio. साज़दारी का मतलब है जब दो या दो से दिक व्यक्ति आपस में मिलकर किसी business के स्थापना करते हैं तो वो लोग साज़दार कहलाते हैं और साज़दारी फर्म में उनका दाइत्व कभी भी सिमित नहीं होता चबी पार्टनर्स का दाइत्व असिमित होता है बिजनस का तीसरा प्रारूप है LLP Limited Liability Partnership मतलब आप अपनी पार्टनर्शिप के परसेंटेज को निर्धारित कर सकते हैं कि कौन से पार्टनर की देंदारी कितने प्रत्चत होगी लाइक 50-50, 60-40, 70-30 और जिस रिशों में भी आपने पूंजी अपने पार्टनर के साथ लगाई है आप LLP के माध्यम से अपनी फर्म का निर्धारन कर सकते हैं The next step, that is private limited company एक वो कमपनी जो भारती कमपनी अधिनियम 1956 के अंतरगत रजिस्टर होती है उस कमपनी को corporate company भी कहा जाता है और किसी भी corporate company में कम से कम दो डिरेक्टर और माक्सिमम कितने भी डिरेक्टर हो सकते हैं that is known as private limited company private limited company क्यों बनाई जाती है क्योंकि जब बहुत सारे लोग मिलकर एक business करना चाते हैं तो हर व्यक्ति द्वारा लगाए गई पुझी उसके द्वारा लगाए गई पुझी के अनुपात में उसके उपर जिम्मेदारी और देंदारी होती है ये निर्वर करता है इस बात पर कि आपने कंपनी में कितना प्रतिशत पुझी लगाई है जितना प्रतिशत पुझी आपने बिजनस में लगाई होगी उतनी ही liability आपके उपर होगी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की एक खास विशिशता यह भी है कि बहुत सारे लोगों की credibility बहुत स्ट्रॉंग हो जाती है क्योंकि वह कंपनी प्राइवेट लिमिटेड होती है तो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी भी बिजनस का एक प्रारूप है इसके अलावा जब बहुत सारी कंपनी मिलकर आपस में बिजनस करती है तो उस बिजनस को joint venture बिजनस कहा जाता है लेकिन किसी individual project को लेकर A और B दोनों मिलकर एक साथ काम करती है तो उन दोनों की जो partnership होगी उसको joint venture कहा जाएगा उधारन के रूप में आप समझ सकते हैं कि डेली में विद्यूद विभाग को पहले डेशू कहा जाता था और जब government of India ने इसका privatization किया तो Tata को उसका एक share forward कर दिया और Tata और government दोनों मिलकर उस विद्यूद कंपनी को चलाने लगी जिसको हम joint venture company कहते हैं आज बहुत सारे projects को करने के लिए अलग अलग तरह की companies आपस में मिलकर एक project के लिए काम करती हैं और जैसी वो project पूरा होता है automatically वो partnership dissolve हो जाती है हमें से बहुत सारे लोग अपनी family में business करते हैं तो family के जितने लोग होते हैं उन सबी को मिला के एक company की इस्थापना करते हैं जिसे हम HUF company कहते हैं तो friends ये company के प्रारूप हैं कि किसी भी business को जब शुरू करना हो तो हम इन प्रारूप में अपने business की स्थापना कर सकते हैं friends business कैसे शुरू किया जाए इसकी पूरी एक series हम लोग लेकर आ रहे हैं और पहली series में हमने बात की कि company का प्रारूप क्या होता है दूसरी series में हम बात करेंगे कि company का जो प्रारूप है उसमें किस company को बनाने में क्या लाब और क्या हानिया होंगी तीसरी series में हम बात करेंगे कि अलग-अलग company के प्रारूप में हमें government of India से कौन-कौन से certificates, कौन-कौन से license, कौन-कौन से numbers हमें लेने होते हैं और उसके बाद हम उस industry में business शुरू कर सकते हैं यदि आप मेरी कोई भी informative वीडियो मिस नहीं करना चाते तो Metas Club के इस channel को subscribe करें comment box में अपना comment अवश्य लिखें आपने राज्य में training program organize कराने के लिए या live training program attend करने के लिए मेरी team को contact करें